सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे इस वर्क को समझना होगा कि आप किस तरीके से ये form filling work करेंगे। आप लोगों को इस तरह का फॉर्म दिया जाएगा, ये एक डाटा है, इस डाटा को आप इस जगह पे फिलअप करेंगे, जैसे name, age, mobile number, city, state, salary, EMI, insurance, ये सब कुछ आप लोग यहाँ पे फिलअप करेंगे। तो अब कैसे फिलअप करेंगे इस चीज को भी आप लोगों को यहाँ पे समझना होगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे इस चीज को आप लोग समझिएगा। जैसे नेम है उस जगह पे हम ऐसे क्लिक करेंगे नेम, तो यहाँ पे हम नेम में ऐसे क्लिक करेंगे तो जो नेम है उसको हम यहाँ पे टाइप करेंगे। जैसे नेम में है टोनी सैमसन, टोनी सैमसन है तो हम लिखेंगे टोनी सैमसन, सैमसन ये नेम हुआ। देखिएगा इस तरीके से नेम लिखेंगे। एज है 62, तो हमको यहाँ पे नीचे ऐसे करके क्लिक करना है और एज है 62। इसी तरीके से हम आ, मोबाइल नंबर आ, बोला गया है तो मोबाइल नंबर क्या है यहाँ पे देखिए नाइन सिक्स और six five, nine six six five है, नाइन सिक्स और सिक्स फाइव, सिक्सटी फाइव यहाँ पे ऐसे करेंगे। इसके बाद सिटी है तो सिटी को भी हम यहाँ पे देखते हैं कौन सा सिटी है। ये सिटी है कोट्टायम, तो कोट्टायम हम यहाँ पे टाइप करेंगे K O T T A Y A M, Kottayam है। इसके बाद आपको स्टेट आ, क्या है, कौन सा स्टेट है, इस स्टेट को भी आप लोगों को यहाँ पे देखना होगा। स्टेट है केरला, तो हम यहाँ पे केरला लिखेंगे, K E R A L A Kerala. इसके बाद हमको चले जाना है सैलरी। अब सैलरी यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कितना है, सैलरी 82047, तो हम यहाँ पे लिखेंगे eight two zero four seven, eight two zero four seven। इसके बाद आपको ई एम आई बताया जा रहा है तो ई एम आई भी हम यहाँ पे टाइप करेंगे इसी तरीके से। ई एम आई क्या है देखिए, सैलरी E M I two six one four nine, तो 26149 हम यहाँ पे करेंगे, 26149 है। इसके बाद आपको इंश्योरेंस में आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा और नो है तो इंश्योरेंस में नो है तो हमको यहाँ पे क्या लिखना होगा, टाइप करना होगा no, N O no, select करेंगे, सेलेक्ट में चले जाना है और नो को हम सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन दिखेगा, इस नेक्स्ट के बटन पे हम क्लिक करेंगे। तो इस तरीके से आप यहाँ पे इस फॉर्म को फिलअप करेंगे। अब इसी के हिसाब से आप लोगों को 2 3 4 5 6 7 8 पूरा का पूरा इस फॉर्म को यहाँ पे आपको फिलअप करना होगा। तो एकदम जैसे आप इस पूरा फॉर्म को फिलअप करते हैं तो आपको 250 रुपीज अर्न होगा। जैसे ये कंप्लीट करेंगे फिर दूसरा पेज आप लोगों के सामने आ जाएगा, उसमें भी इसी तरह का डाटा रहेंगे, उसको देख देख कर आप लोगों को यहाँ पे टाइप करना होगा। Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं Yawan Dhakal. आज मैं आप लोगों को एक ऐसा Form Filling Work के बारे में बताऊंगा। यहाँ पे आप लोगों को एक एक फॉर्म फिलअप करने का 250 रुपीज आप लोगों को अर्न होगा। एकदम ही इजी वर्क है, आप लोगों को फॉर्म प्रोवाइड कराया जाएगा, जो भी फिलअप कर रहा है वो डाटा भी आप लोगों को प्रोवाइड कराया जाएगा। बस आप लोगों को देख देख कर इस फॉर्म को सही तरीके से फिलअप करना है। बहुत ही बढ़िया वर्क है और आप जो भी यहाँ पे अर्न करेंगे आप लोगों को सीधा यूपीआई, पेटीएम, गूगल पे, फ़ोन पे, कहीं से भी आप अपना विड्रॉल ले सकते हैं। एकदम जेन्युइन वर्क आप लोगों के सामने लेके आया हूं। एक एक स्टेप को ध्यान से देखिएगा, बिना स्किप किए इस वीडियो को देखिएगा। जैसे हम यहाँ पर आते हैं, देखिए स्टार्ट form filling jobs आप लोगों को यहाँ पे मिलेगा। फॉर्म फिलिंग typing job है ये, अर्न रुपीज टू हंड्रेड फिफ्टी पर फॉर्म फिलिंग। प्रत्येक फॉर्म फिलिंग के लिए आप लोगों को दो सौ पचास रुपया आप यहाँ पे अर्न होगा। यहाँ पे आप लोगों की टाइपिंग स्पीड मांगा गया है 17 वर्ड पर मिनट आप लोगों को यहाँ पे मांगा गया है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे अगर आप दिन में 10 डॉक्यूमेंट को भी फिलअप करते हैं तो 2500 रुपीज़ तक आप यहाँ पे ऑन करेंगे। कोई मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, ये बात आप लोग समझ लीजिएगा। अब आप लोगों को स्क्रॉल करना है, नीचे आना है अप्लाई करने से पहले तो आप लोगों को यहाँ पे जॉब कोड मांगा जाएगा। ये देखिएगा जॉब कोड, ये ध्यान से देखिए, ये जो जॉब कोड है यहाँ पे online form filling job code आप लोगों को ये है, तो ये आप लोगों को यहाँ पे डालना होगा जब form filling job कोड आप लोगों को मांगा जाएगा। तो जो भी आप यहाँ पे पेमेंट लेंगे वो गूगल पे, पेटीएम, फ़ोन पे, बैंक ट्रांसफ़र कहीं से भी आप अपना विड्रॉल ले सकते हैं। तो अच्छा एक वर्क है। अब नीचे आना है, नीचे आने पे आप लोगों को नेक्स्ट का बटन दिखाई देगा। इस नेक्स्ट के बटन में हम ऐसे क्लिक कर देंगे। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे आपको इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे दिखाई देगा। होम बेस्ड वर्क रहेगा आप लोगों को। वीकली आप लोगों को 35 से लेकर 5000 रुपीज़ तक आप अर्न करेंगे और मंथली अगर आप देखते हैं तो 15,000 से लेकर 25,000 रुपीज़ तक आप यहाँ पे अर्न कर सकते हैं। ये एकदम ही form filling job आप लोगों के सामने लेके आया हूं। 100% लेजिटमेंट है, जेन्युइन वर्क रहेगा, पेमेंट एश्योर्ड है, वीकली पे आउट होगा, डेली न्यू जॉब्स आपको मिलेगा। कहीं से भी इस वर्क को आप लोग कर सकते हैं। Investment की आवश्यकता नहीं है, ट्रेनिंग की आवश्यकता नहीं है, रजिस्ट्रेशन फी की आवश्यकता नहीं है, एज लिमिट नहीं है, क्वालिफिकेशन आप अगर क्लास टेंथ भी पढ़े हैं तो आप इस वर्क को कर सकते हैं। तो एकदम ही ईजी वर्क आप लोगों के सामने मैं लेके आया हूं। अब आप लोगों को नीचे स्क्रॉल करना है, नीचे स्क्रॉल करके नेक्स्ट का बटन आप लोगों को दिखाई देगा, तो यहाँ पे ध्यान से क्लिक कीजिएगा। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे अब आपको इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे देखिए जॉब एप्लीकेशन होगा। अब यहाँ पे जब आप फॉर्म को फिलअप करेंगे सही तरीके से आप लोगों को फिलअप करना होगा, ये समझ लीजिएगा, आप लोगों को कहीं मिस्टेक नहीं करना है। कैसे फिलअप करेंगे, सबसे पहले फुल नेम आप लोगों को यहाँ पे डाल देना होगा, आपका जो भी पूरा नाम है यहाँ पे डालेंगे। ईमेल आईडी आपको यहाँ पे डालना होगा, सही ईमेल आईडी डालिएगा, इसमें आप लोगों को बाद में कोई भी मैसेज आ सकता है इसलिए। और जो फ़ोन नंबर है ये भी आप लोगों को सही देना होगा। ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर सही दीजिएगा। बाद में जो भी आपको इन्फॉर्मेशन आएगा इसी ईमेल और इसी फ़ोन नंबर में आपको आएगा, तो इसीलिए सही ईमेल और फ़ोन नंबर दीजिएगा। नीचे स्क्रॉल कीजिए, आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है ये आप डाल दीजिएगा, सही डेट ऑफ बर्थ डालिएगा। और एज आपका जो भी उम्र है वो भी आप सही डालिएगा, डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से आपका जितना भी उम्र होता है वो यहाँ पे डालिएगा।
जेंडर मेल है या फीमेल है, जो भी है आप यहाँ पे सेलेक्ट कीजिएगा। अगर मेल है तो मेल को सेलेक्ट करेंगे, फीमेल है तो फीमेल को सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद do you have a computer और लैपटॉप, आप लोगों को पूछा जा रहा है आपके पास कंप्यूटर है या लैपटॉप है, जो भी है आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। अगर है तो येस, नहीं तो नो, क्योंकि ये वर्क आप लोग स्मार्टफोन या एंड्रॉयड से भी आप इस वर्क को कर सकते हैं, इसीलिए अगर है तो येस कीजिए, नहीं तो नो कर दीजिए। डू यू हैव एंड्रॉयड और स्मार्टफोन, आपके पास एंड्रॉयड या स्मार्टफोन है तो येस कीजिएगा, क्योंकि ये तो होना ही है। इसके अगर ये भी आपके पास नहीं है तो आप ये वर्क नहीं कर सकते, इसीलिए आपके पास एंड्रॉयड या स्मार्टफोन होना ज़रूरी है इस वर्क को करने के लिए। उसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन, अब देखिए tenth, twelfth, ITI, diploma, UG, PG, कोई भी डिग्री हो आप यहाँ पे वर्क कर सकते हैं, लेकिन मिनिमम आप लोगों का क्लास टेंथ होना आवश्यक है, क्योंकि यहाँ पे जो भी होगा इंग्लिश में होगा, इसलिए आपको इंग्लिश बोलना भी आनी चाहिए और टाइपिंग स्पीड भी आपकी थोड़ी अच्छी हो तो डेफिनेटली आप यहाँ पे अच्छा खासा इनकम को भी जनरेट कर सकते हैं। जेन्युइन वर्क है यहाँ पे देखिए। अब करंट प्रोफेशन स्टेटस आपका student, housewife, full time employee, part time employee, retired person, freelancer, self employed, unemployed, जो भी है आप यहाँ पे आ, सही तरीके से सेलेक्ट कीजिएगा। जो भी आपका है, अगर स्टूडेंट है तो भी ये वर्क कर सकते हैं आप, अनएम्प्लॉयड है तब भी आप इस वर्क को कर सकते हैं। वर्क स्टेटस फ्रेशर्स है या एक्सपीरियंस है सेलेक्ट कीजिए। अगर आपने इस तरह का पहले काम किया है तो एक्सपीरियंस में सेलेक्ट करेंगे, नहीं किया है तो फ्रेशर होगा। Working hour zero to two hours, zero to four hours, zero to eight hours, more than eight hours, जो भी है आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, सही तरीके से सेलेक्ट करना है। अब पेमेंट ऑप्शन, अब बैंक में लेंगे, गूगल पे, पेटीएम, फोन पे, यूपीआई, आपको जो भी अच्छा लगे, जो भी आप लोगों को सुविधाजनक लगे उसी को आप लोग यहाँ पे सेलेक्ट कीजिएगा, ठीक है। इसके बाद job name and job code जो मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूं, वहां से लाकर job name form filling job है और जॉब कोड जो है यहाँ पे डालिएगा। उसके बाद नॉन लैंग्वेजेस आपका जो है, जो जो लैंग्वेज आप जानते हैं, इंग्लिश आना चाहिए, इंग्लिश को आप यहाँ पे डालकर बाकी जो भी लैंग्वेज आप जानते हैं यहाँ पे टाइप कीजिए। सिटी को डालिए, स्टेट डालिए, कंट्री डालिए। डालने के बाद I agree के बटन पे क्लिक करके सबमिट कर दीजिएगा। आपके पास एक मेल चला आएगा, उसी मेल में आप लोगों को आगे की जानकारी दे दिया जाएगा। तो अच्छा वर्क है, एक बार आप लोग यहाँ पे ट्राई कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पे आ, काम करेंगे और यहाँ पे जो आप लोगों को फॉर्म मिलेगा सही तरीके से फिलअप कीजिएगा, कोई मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। जो पूछा गया है आंसर सही देकर यहाँ पे सबमिट कर दीजिएगा। डेफिनेटली आप लोगों को यहाँ पे वर्क मिल जाएगा।